हम अज़का दोस्तों आधा मापको कुरकरी वह बनाना सिका रहे हैं बिंडी हम इसमें सबसे पहले हम ने वह लिए डाइसोग्राम बिंडी लिए और दो मिट्ची लिए अब हम गैस दिलाएंगे हम अब इसमें दो बड़े स्पून हम ले रहे हैं ऑईल के हम इसमें सब्सक्राइब कर रहे हैं हम कुरकरी बेशन बिंडी बना रहे हैं यह देखिए हमें दो सर्विंग स्पून ले लिए हैं अब हम डेड़ स्पून लेंगे पड़े प्रेशन की देखिए अब हम बेशन डानेंगे श्रुन यह देखिए वे बेशन को बूलना है यह देखिए बेशन डाल रहे हैं श्रुन यह देखिए अब हम इसको लाल कर रहे हैं यह हमारे एक दोस्की आईटी रिक्वेस्ट की आप प्रिपा करके हमें बेशन की बिंडी कुट-कुरी करके हमें वह करें सिखाए हैं उनका नाम है यह देखिए हमारे बेशन बून के त्यार हो गया है अब हम इसमें आदी चमच खंदी डाल रहे हैं वन टेबल मतब आदी चमच इसमें फिर हम देखिए तोस्क गरव मसाला डाला है जनियां हम डाल चुके हैं लाल मिज भी हम दाल रहे हैं शूरूशी मैं ज्यादा नहीं इसलिए मैं जोगती डाल रहा हूं है बाग्याब अपने स्वाद अनुसाद जैसे भी आपको डालना चाहिए और डाल सकते हैं हा जिए ले बीजने कंड थी इसमें बड़ा बड़ा इसलिए कटा था कि इसलें से मसाला चाहा कि अंतर अधर आग देखिए अब हम मसाद अनुसाद नमक प्रचा हो सब्सक्राइब सिरंग तक सांप लेकि रही तक तो आपजाह मैं राइग हैं साथ सब्सक्राइब अब हम इस तो इलाएंगे, यह देखें हिन रही है देखें कित्ती अच्छी लग रही है, आप देखी सकते हैं, अब क्लास लग रही है अब हम पकाएंगे इसको देखें, बिल्गो सिंपल रैसेपी है, दो मिट में बन जाती है, ज्यादा टाइम नहीं लगता है, मगर हाँ थो रहा है टाइम बेशन बुनने में लगता है, जैसे आप देखी रहे है आप बिंडी को वह भी कट सकते हैं, छोटा छोटा कुछ लोग ठोटा खाते हैं, कुछ लोग एक बिंडी को बीच में से, मतलब खाफ करके खाते हैं, हम खाफ करके खाते हैं देखिए किती टेस्टी लग रही है, मैं तो मन कर रहा है, अभी भी सी मैं बस बना हूँ और जिप्सट खाज हूँ ये देखिए ये देखिए, हमारी बिंडी क्यार हो गई है, ये हमने थोड़ी सी कच्छी लखे है, क्योंकि जब हम कच्छी रखेंगे, तब जाधा तेस्ट आएगा देखिए किती अच्छी सुंदर लग रही है, अच्छी लग रही है आप इसको गर्मा करम परोसे, इसमें आप खूपर से खारा धनिया भी डा सकते हैं मगा हरे धनिया से इसमें बिंडी में टेस्ट थोड़ा सा कम हो जाता है, इसके हम नहीं डालते है तो आप ज़रूर खाईए और मुझे बताईए कैसे लगी मेरे कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताईए और मेरा चैनल लाइक, तस्काइब, एंचेर ज़रूर करें धन्यवाब